मैं मितलेश चाओदरी, a speaker of Sandhya Flex Group. Sir, हम आज का जो topic में कर गया हैं, आज का जो subject है आपके लिए, मारे लिए, निया जनरेशन के लिए, जो इसका लाइफ को बदल के रख देगा. How to become a master? यह सब्जेक्ट पर जाने से पहले, मैं आपको अपना पोड़क के बारे में एक छोटा सा ब्रेक लेना चाहूँगा. यह आप देख रहे हैं सारी PVC वार्टर स्टॉपर बोलते हैं, आज के मार्केट, आज का जो कंस्ट्रक्शन फिल है, जैसे RCCC, यह बिलिंग आफे रवार्टर स्टॉपर बनाता है, इसमें हम लो हमारा जो मनुफेक्टरिंग है, 150 विर्थ होता है, इसका जो विर्थ रहती है, 150 mm और इसके लोदे थिकनेस होती है, 4 mm, 5 mm, 6 mm, 8 mm, 10 mm, 12 mm, दूसरा साइज में चलते हैं तो यही सें डिजान होता है, 225 mm, एक रोल का जो क्वांटिटी होती है, एक रोल 25 इंटर का इंच रोल होता है, इसमें ठीकने सम्मों भी स्टार्ट करते हैं, 5 mm, 6 mm, 8 mm, 10 mm, 12 mm, तो एक और मार्कर के रिवार्मिन के इसाफ से इंजिनियर के रिवार्मे plains रिक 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 ह्वार्माइट के हिशाथ और जो प्रण परड़क का जो कांपाॉनिंक जो डिजाइन किया जाता है, इस पर आईल एस बगारत लोजियाँ पेहें ओर इसलिए अ और इसका जो डि जो Bureau of Indian Standard में उसको सटिस्टाई किया है, इस सारे प्रोपर्टी और डिजाइन जो है, आज पर एस्पेक्ट के इसाब से फॉलो करते हुए, हम कस्टमर को फीबेक देते हैं, थर्ड जो साई जाता है, 300 विर्थ राता है, उसमें 6 mm, 8 mm, 10 mm, 12 mm और 15 mm बेक्जों थिर्मिस करता है अगर आपका कोई requirement हो, तो हमें contact करना मत भूलिए, हमारा जो वेब साइट है, www.sandhyaplace.com, www.sandhyaplace rubber.com, हमारा mail आड़ी है, sandhya rubber at the red jimble.com, हमारा दूसरा mail आड़ी है, sandhya, flex2020 at the red jimble.com, हमारा contact नमर है, 9652-9932, और दूसरा हमारा contact talent, 950-921-831, ओके, तो हम अभी चलते हैं, अपने subject पर, आज कर जो subject है, how to become a master in your field, अगर कोई भी आप काम करना चाहते हो, या business करना चाहते हो, कोई भी फिल्ड में आपको अगर success होना है, तो उसका master, उसका master, उसका माश्टर माइंड होना जरूरी होता है, little knowledge is very dangerous, अधिजल गगरी छलकत जाए, और थोड़े धन में खल वो रहाए, जो थोड़ा सा knowledge जो रहेगा, आपके लिए, आपके family के लिए बहुत देंजर होगा, इसलिए जब तक कोई भी subject में जाने से पढ़े, कोई भी फिल्ड में जाने से पढ़े, उसका आपको master mind होना जरूरी होता है, जैसे ये का घड़ा होता है, उसमें आधा घड़ा पानी लाता हो, तो बार बार छलकते रहाता है, बताता है कि मैं पानी से बहुत भरा होगा, गड़ा पूरा लवालब उसमें आवाज भी नहीं आती है, इसलिए जब तक आपको पूरी जनकारी नहों, जिस फिल्ड में आप काम करना जानते हो, जगर मार्केटिंग में जानते हो, तो मार्केटिंग का आपको बहुत experience होना चाहिए, अगर आप manufacturing में जाते हो, कोई भी फॉलो दा मेंटर्स पाथ, आप अपने साथ में काम किये हो लोगों को फॉलो करिए, आखी दो यहां तक कैसे पहुंचा, उसे आपको फॉलो करके आपसे उसका experience को आपको लेना चाहिए, शिखना चाहिए, जब से आप छोटा पच्छा स्कूल में जाता है, तब टीचर को क्या बोलता है, कैसे पढ़ाता है, क्या बैडी लेंग्वेज है, कैसे रहना चाहिए, कैसे नीटनेश मेंटेन करना, कैसे दिश्प्ली मेंटेन करना, वो टीचर समझाता है, तो फॉलो बचा जो करता हूँ, ग्रे, मतलब सुडेंट बलता है आगे चल करके, उसी तरह से हम अगर कोई बिजनेश करना जान चाहते हैं, तो जो पहले से बिजनेश कर रहा, उसके साथ कुछीन आपको श्पेंट करना का पड़ेगा, अटलिस और फालो करते हैं, उसको पैसे क्या महा रहा है, क्या कर रहा है, तो पुरा नौलेज होने के बाद ही आप जो है, मास्टर म बन सकते हो, तभी हो काम करना शुरू करना चाहिए, नेक्स आता है कोबिक, लान वेराइटी आप स्किल्स, एक्सेप्ट दवान यू आप दूइंग मास्टरी, अगर आपको बिजनेश करना है, तो काली एक स्किल पर नहीं काम करना है, जैसे आप काली मनुफेक्टरिंग क आपको पास पर्चेज नहीं है, नौलेज तो आप मनुफेक्टरिंग नहीं कर सकते हो, उस आप सेल्स जानते हो, तो पर्चेज का भी नौलेज होना चाहिए, अगर आप बिजनेश करते हो तो एकांट्स का भी नौलेज होना चाहिए, अगर आपको पास तो नंबर अश्कील आपको काफी बिल्ड़ करना होगा, खाल एक ही काम करोगे, एक ही नॉलेज रखोगे, तो कोई भी बिजनेस हो, चाहिए कोई भी एरिया हो, उसमें आप फेल हो जाओगे, तो जिस फिल्ड में हो, उसका ज्यादा से ज्यादा आपको नंबर अवराइटी का में आपको तज्यूरबा होना चाहिए, उसका स्किल होना चाहिए, पर्चेज का से आपको नॉलेज होना चाहिए, मनुफेक्टरिंग का नॉलेज होना चाहिए, सेल्स का नॉलेज होना चाहिए, तभी आप उस बिजनेस में काम्याब बन सकते, एक चीज का नॉलेज ले करके चलोगे, life आपका flop हो जाएगी, business आपका failure हो जाएगी, इसलिए, आज का जो subject है, how to become the master in your field, next जो आता है, 10,000 hour rule, to become a master, you need to spend at least 10 hour in a field, अगर कोई भी फिल में आपको master बनना है, तो one and a half years, 10,000 hours बोले तो एक one and a half years में 10,000 hours होता है, अगर कोई भी फिल में आपको master बनना है, तो one and a half years को आपने आपको भूल जाना पड़ेगा, मतलब कि पड़े, आपको 10 गंदा वही काम करना होगा, जो जिस फिल में master बनना चाहते हो, जिस फिल में king बनना चाहते हो, जो काम करना चाहते हो, अगर स्टुडेंट हो तो 10 hours आपको spend करना पड़ेगा, अगर आप operator हो तो 10 गंदा आपको उस काम करना होगा, अगर आप mark office हो तो 10 hours हो काम आपको करना पड़ेगा, एक one and a half years का आपको अपने आपको भूल जाना पड़ेगा, इतना मेहनत करना पड़ेगा, तभी आप उसका master बन सकते हो, जब तक आप master नहीं बन सकते हो, तो कोई भी आपको सफालता नहीं में लगी, कोई भी organization आपको नौकरी पर नहीं रखेगा, कहीं भी आपका life settle नहीं पड़ता है, दस ओवे में भी हाँ बोलना पड़ता है, तो कोई भी काम है, उसमें आपको time देना होता है, अगर time आप नहीं दे साथ, तो अपने घरों में बैठ जाओ, किसी organization के साथ, आप खेल मत खेलो, कोई भी business करते हो, जैसे आप किराना के दुकान लागते हो, तो 10 ल आप सोचोगी कि हम time भी नहीं देगे, हमारा business में रन हो जागा, तो factory भी अगर लगाते हो, तो आपको 9 बज़े से पहले, आपको company में जाकर देखना पड़ेगा, 9 बज़े जब company बंद होती, तो फिर आपको visit करना होगा, आप जब तक खुद को alert नहीं करोगे, ज़्याद टाइम नहीं दो गयता, आप business का king नहीं बन सकते हो, आप life में success नहीं हो सकते हो, तो आज का video देखने के लिए, धन्यवाद, मैं मितलेश चाओदरी, हमारे लिए, आपके लिए, हम सब के लिए, एक नया ताज़ी भरी video लाते रहेंगे, ताकि इसे कल्जू गुरूपी समा अपने family को, समाज को कैसे आगे बढ़ाना है, अपने देश को कैसे बढ़ाना है, तो अगर एक video आपको पसंद है तो इसको like किजिए, subscribe किजिए और अपने friend circle में फैलाएए, धन्यवाद.